नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर राज बहादुर आपका अपने YouTube channel KRISHIKA Online Classes में स्वागत करता हूं। ये चैनल बेसिक शिक्षक का चैनल है और ये चैनल है बेसिक शिक्षकों के लिए। साथियों, आज जो हम लाए आपके लिए वो है दूसरा प्रशिक्षण जो हमारा चल रहा था diksha app पर nishtha का, जिसका नाम था स्वस्थ विद्यालयी परिवेश निर्मित करने के लिए व्यक्तिगत सामाजिक योग्यता विकसित करना। ये प्रशिक्षण बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत अच्छा है और इसमें जो बताई गई गतिविधियां हैं, अगर हम उनको विद्यालय में अप्लाई करेंगे तो निश्चित तौर पर ही हमारे विद्यालय में एक बहुत अच्छा वातावरण विकसित होगा। साथ ही साथ इसमें ये भी बताया गया है कि हम आपस में जो हमारा स्टाफ है, हम अपने स्टाफ में बहुत अच्छा सामंजस्य रखें, खुशहाली रखें, मेल जोल रखें, क्योंकि अगर विद्यालय में टीचरों में आपसी मतभेद रहेगा तो उसका प्रभाव हमारे बच्चों पर ज़रूर पड़ेगा। तो इसीलिए इस प्रशिक्षण को बहुत अच्छे तरीके से करिए और जो आज हम answer key आपके लिए लाए हैं, ये answer key तो आप हल करेंगे ही करेंगे। <clears throat> उसके साथ ही साथ उसके प्रश्न के उत्तरों को हम अपने अंदर आत्मसात भी करेंगे। तो आइए देखते हैं जो answer key है, और आप पूरी ध्यान से देखिए, सारे प्रश्नों के उत्तर आपको मिलेंगे और जिसको आप पूरे करके 10 में 10 अंक प्राप्त कर सकेंगे। उससे पहले फिर एक बार पुनः आग्रह करता हूं कि प्लीज़ हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबा के उसे दबाएंगे तो आपकी मेरी वीडियो जो भी है आप तक स्वतः यूट्यूब पर पहुंच जाएंगी, नोटिफिकेशन आता रहेगा। आपके जो भी शिक्षक भाई बहन कहीं भी हों, आप उन्हें भी प्लीज़ शेयर कीजिएगा और उन्हें भी सब्सक्राइब करने के लिए कहिएगा। आइए देखते हैं दूसरे प्रशिक्षण की उत्तरमाला। तो दोस्तों, सबसे पहला जो प्रश्न है वो है, निम्नलिखित में से कौन सा संवेदनशील शिक्षक की विशेषताएं हैं? पहला ऑप्शन है हर समय स्वयं और दूसरों की निगरानी करने में सक्षम होना। दूसरा विकल्प है आलोचना और मूल्यांकन से आहत होना। तीसरा, छात्रों की आवश्यकताओं और समस्याओं के अनुरूप होना। चौथा ऑप्शन है स्वयं की आवश्यकताओं के प्रति सचेत रहना। तो साथियों, तो इसका सही उत्तर है छात्रों की आवश्यकताओं और समस्याओं के अनुरूप होना।
दूसरा प्रश्न, इनमें से कौन एक प्रभावी सहायक की विशेषता नहीं है? पहला ऑप्शन, व्यवहार परिवर्तन को सुकर बनाना, भावनाओं की समझने को सुकर बनाना, व्यक्ति के लिए समस्याओं का समाधान करना। चौथा ऑप्शन है निर्णय लेने में मदद करना। इसका सही उत्तर है व्यक्ति के लिए समस्याओं का समाधान करना। तीसरा जो प्रश्न है वो है, स्कूल कक्षाओं में स्वस्थ वातावरण को बढ़ावा देने के लिए शिक्षकों के गुण और कौशल इस प्रकार है। संवेदनशीलता और देखभाल। दूसरा ऑप्शन, सहानुभूति और देखभाल। तीसरा ऑप्शन, संवेदनशीलता और नियंत्रण। और चौथा ऑप्शन है संवेदनशीलता और आशंका। तो साथियों, इसका सही उत्तर है संवेदनशीलता और देखभाल। चौथा प्रश्न, चौथा प्रश्न, चौकस श्रवण कौशल उपस्थित होने के लिए एक शिक्षक को छात्रों के निम्नलिखित पर ध्यान देने की आवश्यकता होती है। गैर मौखिक भाव, दूसरा ऑप्शन है मौखिक अभिव्यक्ति, तीसरा ऑप्शन है व्यवहार और कार्य, और चौथा है सभी। तो इसका सही जवाब है सभी। हम इसमें सही विकल्प को चुनेंगे। पांचवा प्रश्न, बच्चों के समूह के बीच ग्रहण के द्वंद्व के मामले में आप एक शिक्षक के रूप में कौन सी युक्ति का उपयोग करेंगे? अपने अधिकार का उपयोग करें और मुद्दे का फैसला करेंगे। दूसरा ऑप्शन, मामले को अपने आप हल करने के लिए छोड़ देंगे। तीसरा, बच्चों के बीच संवाद करने में सहज बनाएँगे। चौथा ऑप्शन, स्कूल प्रधानाचार्य को मामले के बारे में सूचित करेंगे। तो इसका सही जवाब है हम बच्चों के बीच संवाद को सहज बनाएँगे।
शिक्षक छात्रों को वास्तविक शिक्षक छात्रों को वास्तविक चिंता और रुचि का संप्रेषण कर सकते हैं। पहला ऑप्शन है उनके कार्य पर, उनके कार्यों पर सवाल नहीं उठाकर, उन्हें गतिविधियों में वरीयता देकर। तीसरा ऑप्शन है उन्हें हमेशा उनका रास्ता देकर। और चौथा ऑप्शन है आंख से संपर्क करके। तो साथियों, इसका सही जवाब है आंख से संपर्क करके। सातवां प्रश्न, छात्रों के लिए शिक्षकों को कक्षा के वातावरण में सकारात्मक को बढ़ावा देने की आवश्यकता है ताकि छात्र अनुभव कर सकें। संरक्षित और अनिश्चित। दूसरा ऑप्शन है सुरक्षित और स्वीकृत। तीसरा ऑप्शन है एकांत और सतर्क। और चौथा ऑप्शन है अलग और देखने योग्य। तो इसका सही जवाब है सुरक्षित और स्वीकृत। तदानुभूति है। तदानुभूति है, इसका जो चार ऑप्शन है, इनमें पहला ऑप्शन है किसी और की तरह महसूस करना और सोचना, अपने स्वयं को समझना। तीसरा ऑप्शन है अपने और दूसरों से तर्क करना। चौथा है दूसरों के लिए खेद महसूस करना। तो इसका सही जवाब है किसी और की तरह महसूस करना और सोचना। नवा प्रश्न, एक सब एक शिक्षक संवेदनशीलता के गुण को चित्रित आब्लिक दर्शा सकता है। इसके चार ऑप्शन हैं। पहला ऑप्शन है दूसरों की भावनाओं और विचारों से अवगत होकर, दूसरों के साथ काम करने की क्षमता होना। तीसरा है विचारों को व्यक्त और दूसरों को समग्र करना। चौथा ऑप्शन है दूसरों की राय लेकर। तो साथियों, इसका सही जवाब है दूसरों की भावनाओं और विचारों से अवगत होकर।
जी, अब हमारा ये आखिरी है दसवां प्रश्न। किसी अन्य व्यक्ति के दृष्टिकोण से स्थितियों को देखने में सक्षम होने की योग्यता आब्लिक दक्षता को निम्न रूप में जाना जाता है। पहला ऑप्शन, दृढ़ से निपटना। दूसरा, दृष्टिकोण जानना। तीसरा, वास्तविकता परीक्षण। और चौथा ऑप्शन है सहानुभूति व्यवहार। तो इसका सही जवाब है दृष्टिकोण जानना। ये देखिए, दस प्रश्न थे, हमने दस प्रश्न अटेम्प्ट कर लिए हैं, इसको हम सबमिट करेंगे। और इस प्रकार से सभी दस उत्तर आपके कंप्लीट हो जाएंगे और आपको दस में से दस नंबर प्राप्त होंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैं फिर कह रहा हूँ कि आप शेयर करेंगे तो और भी हमारे शिक्षक भाई बहन जो हैं वो इन प्रश्नों को हल कर सकेंगे और अच्छे मार्क्स पा सकेंगे, क्योंकि ये प्रशिक्षण जो nishtha के diksha app पर हम लोग कर रहे हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है। जिन्होंने ऑफलाइन कर चुके थे उनके लिए भी ये बहुत ज़रूरी है। और इसमें हर प्रमाण पत्र का, हर प्रशिक्षण का अलग प्रमाण पत्र आपको प्राप्त होगा। आगे तीसरे जो प्रशिक्षण है उसकी answer key के साथ हम फिर पेश होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।